नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि समीक्षा अधिकारी की जो मुख्य परीक्षा होती है उसमें जो निबंध का प्रश्न पत्र पूछा जाता है उसमें वास्तव में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, उनकी क्या प्रकृति होती है, और साथ ही ये प्रश्न वास्तव में क्या यूपी पीसीएस की, अपर पीसीएस की जो मुख्य परीक्षा होती है उसमें जो निबंध का प्रश्न पूछा जाता है वहां से कठिन होता है या सरल होता है। दोनों में कंपैरिजन को हम लोग समझते हुए यह भी समझेंगे कि आज के समय में हम लोग इसको कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं निबंध के प्रश्न पत्र को, ताकि हमारा आरओ हो या यूपीपीसीएस हो या बीईओ, इस प्रकार के सभी एग्जाम्स में वो समान रूप से लाभकारी सिद्ध हो। तो चलिए सबसे पहले अपनी बातों को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे दो तरह से इसको हम लोग समझेंगे। सबसे पहले तो संरचना के स्तर पर यूपीपीसीएस की निबंध की परीक्षा में, यानी यूपीपीसीएस जब हम बात कर रहे हैं तो उसमें अपर पीसीएस स्पेशली, तो अपर पीसीएस की जो निबंध की परीक्षा होती है, आरओ की निबंध की परीक्षा, क्या वो संरचना ही इस प्रकार की है कि उसमें हमें आरओ की परीक्षा टफ हो जाती है, इसको समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए अपर पीसीएस में जो आपका निबंध पूछा जाता है वो पूछा जाता है 50 नंबर का एक निबंध, इस प्रकार से तीन निबंध, तो यानी 150 मार्क्स का पूछा जाता है। वहीं आरओ में आपका ये 40 नंबर पूछा जाता है, तीन निबंध, तो ये हो जाता है 120। लेकिन यहां पर, और इसमें आपको पता ही होगा कि ये 700 शब्द में लिखना रहता है और ये 600 शब्द में, कुल मिला के यही डिफरेंस होता है मेन दोनों के निबंध के पेपर में। लेकिन जब यहां पर हम लोग ये समझें कि दोनों का वेटेज कितना ज्यादा होता है, तो देखिए वेटेज अपर पीसीएस की जो परीक्षा होती है उसमें होता है 150 आउट ऑफ, ये देखिए इसमें ये वाला जो पेपर है ये वास्तव में आपका जो आठ पेपर होते हैं, अभी आज आपको पता चल जाएगा कि विज्ञापन में किस प्रकार के संशोधन होता है, कितने पेपर आएंगे, क्या आएंगे। आठ पेपर जो होते हैं और इनफैक्ट जो इंटरव्यू का पेपर होता है, इंटरव्यू होता है, तो वो सब मिला के जो वेटेज बनता है उस वेटेज में ये केवल डेढ़ सौ नंबर का होता है। इसलिए यहां पर जो निबंध का प्रश्न पत्र पूछा जाता है उसकी बहुत ज्यादा अहमियत नहीं रहती है। मतलब यहां पे अगर आप थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होते हैं तो वो उतना आपका चल जाता है, क्योंकि बाकी कई सारे पेपर हैं जिनमें आप उसको कवर कर सकते हैं। इसलिए यहां पर वाक्य वर्तनी इत्यादि शुद्धि पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। मतलब आप लोगों को वैसे आइडियली तो शुद्ध रखना ही चाहिए सारी चीजें, परंतु उतना नुकसान इसमें नहीं होगा अगर आप अशुद्धियां करते हैं जितना कि आपका आरओ के पेपर में होगा, क्योंकि यहां पर जो वेटेज है वो वास्तव में 120 आउट ऑफ 400 है। तो यहां पर चार पेपर में से एक पेपर ये है और करीब ये 25 परसेंट से भी ज्यादा, करीब 30 परसेंट मान लीजिए कि ये बैठता है, तो इतना ज्यादा इसका वेटेज बन जाता है।
इसी वजह से आप देखेंगे कि चाहे आप पीसीएस मेंस की परीक्षा हो या आरओ की परीक्षा हो, जब भी उसकी मुख्य परीक्षा दे के लोग निबंध का प्रश्न पत्र जब भी वो दे के निकलते हैं तो सभी लोग दरअसल यही कहते हैं कि हमारा पेपर बहुत अच्छा हुआ है, क्योंकि वो लोग यह समझने की भूल कर देते हैं कि जो उन्होंने पेपर अटेम्प्ट किया है, यानी अगर उन्होंने प्रश्न पत्र को पूर्णतः अटेम्प्ट कर लिया है तो उसी को वो इवैल्यूएशन की कसौटी मान लेते हैं कि अगर हमने पूरी, पूरा कर दिया है तो मतलब हमारा पेपर अच्छा हुआ है, जबकि वास्तव में ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको केवल लिखना है 600 शब्द, 600 शब्द और मल्टीप्लाई बाय 3 यानी 1800 2000 शब्द। 2000 शब्द के लिए यहाँ पर भी सेम टाइम मिल रहा है 2 घंटे, यहाँ पर भी सेम टाइम मिल रहा है। 2 घंटे में 2000 शब्द लिखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो वास्तव में वहाँ पर आपके निबंध से आपके कंटेंट और आपके इंटेंट की जांच होती है। तो इसलिए निबंध का प्रश्न पत्र आरओ के लिए संरचनात्मक रूप से ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, ज्यादा कठिन भी हो जाता है, क्योंकि यहां पर आपको वेटेज बहुत ज्यादा है। इसलिए आप लोगों को ना तो उसमें वाक्य अशुद्धियां करनी है, ना वर्तनी की अशुद्धियां करनी है, और जो आपका कंटेंट होना चाहिए वह भी दूसरों से अच्छा होना चाहिए, क्योंकि वैकेंसी भी कम होती है। इस वजह से आरओ में जो निबंध का प्रश्न पत्र है, अब यहां पर जो बाकी पेपर होते हैं, जीएस का आपका हो गया, हिंदी का हो गया, इन सभी में वास्तव में निबंध की बहुत ज्यादा, सॉरी, जो इसमें अंकों की बहुत ज्यादा बढ़ाने या घटाने की संभावना या गुंजाइश कम होती है। वहां पे आपको आरओ का जो निबंध का प्रश्न पत्र होता है वहां पे बहुत ज्यादा संभावना रहती है कि आप दूसरों से, यानी अपने जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनसे आप ज्यादा नंबर ले आ पाएं। तो ये तो हो गई एक बात कि संरचना के स्तर पर ही आप देखिए तो आरओ का पेपर जो है वो टफ हो जाता है पीसीएस से। दूसरी बात करते हैं कि प्रकृति के स्तर पर, यानी nature of questions that are being asked in both the exams, उनमें हम लोग को क्या समझ में आता है कि उनमें क्या अंतर है। तो देखिए, पहली बात कि पीसीएस से मिलते जुलते भी कई सारे इसमें विषय पूछे जाते हैं। जैसे आप देखिए कि आरओ में जैसे आपके ये साहित्य और संस्कृति पूछा गया, साहित्य और संस्कृति पिछले साल ही पूछा गया, मतलब 2021 का जो मेंस का पेपर हुआ था उसमें साहित्य और संस्कृति का अंतर संबंध पूछा गया। साहित्य और समाज का अंतर संबंध उससे पहले पूछा गया है 2016 का जो मेंस का पेपर हुआ था 2020 में। यानी अभी भी ऐसे कई सारे प्रश्न पूछे जा रहे हैं जो कि पीसीएस परीक्षा से मिलते जुलते हैं। पीसीएस की जो निबंध आते हैं उसमें उससे मिलता जुलता ही यहाँ पर भी आता है। जैसे साहित्य और संस्कृति हो गया, साहित्य समाज का संबंध हो गया, शिक्षा और नैतिक मूल्य में क्या संबंध है, ये आ जाता है प्रश्न। कश्मीर समस्या ये भी पहले पूछा जा चुका है पीसीएस में। इसी प्रकार से विज्ञान विकास है या विनाश, ये आपका पीसीएस में भी और आईएएस में भी दोनों में पूछा जा चुका है। आर्थिक असमानता ये भी पूछा जा चुका है। कृषि की समस्याएं कई बार पूछा जा चुका है। तो नक्सलवाद, नक्सलवाद भी पूछा जा, आप देखिए कई सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि वास्तव में पहले पूछे जा चुके हैं।
और इसी प्रकार से प्राकृतिक आपदाएं और तैयारियां, विश्व योग दिवस, ये आपका यूपीएससी में भी पूछा गया है। पड़ोसी देशों से चुनौतियां क्या हैं, मनरेगा क्या है या अन्य कोई भी योजना है। तो ऐसा कई बार होता है कि आपका जो अपर पीसीएस की निबंध के पेपर होते हैं उससे कई सारे प्रश्न ऐसे मिलते जुलते आ जाते हैं। यानी कि जब भी आपको आरओ की परीक्षा की तैयारी करनी है अगर निबंध के प्रश्न पत्र की, तो वहां पर आपको ये जरूरी है कि आप पहले पीसीएस के भी निबंधों का एनालिसिस करें, उससे भी यह समझें कि उससे हमारे कौन-कौन से कॉमन टॉपिक्स ज़्यादा उससे मतलब इंपॉर्टेंट नज़र आ रहे हैं। और साथ ही साथ अगर आप पीसीएस के प्रश्नों की प्रकृति समझ लेंगे तो फिर आपको आरओ की भी आप प्रकृति समझ सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ यह है कि दोनों की तैयारी अलग-अलग दिशा में नहीं होगी, बल्कि एक साथ ही होगी, पीसीएस की भी और आरओ की भी, या फिर BEO की भी। और ये दोनों जो है, ये तीनों कमोवेश एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। परंतु आरओ की अगर हम लोग स्पेशली बात करें तो कई सारे ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो वास्तव में पीसीएस की परीक्षा में जो निबंध पूछे जाते हैं उससे बहुत ज़्यादा टफ हो जाते हैं। कौन से वो टॉपिक हैं, देखिए ऐसा अब वो वैसे तो आपका देखिए पीसीएस जो है अभी तक कई सालों तक हुआ है, मतलब वो काफ़ी सारे उसके पेपर्स हमारे सामने हैं, और आरओ के तो चार पांच पेपर ही हैं या पाँच छः पेपर होंगे जो भी, तो इसलिए यहाँ से रिपीट होने के प्रश्नों की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन फिर भी यहाँ पर आरओ में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो वास्तव में पीसीएस में पूछे गए प्रश्नों से बहुत ज़्यादा कठिन भी होते हैं। कैसे कठिन होते हैं, तो देखिए यहाँ पर साहित्य और संस्कृति का अंतर संबंध इधर पूछा गया, साहित्य और समाज का भी अंतर संबंध इधर पूछा गया पीसीएस में, परंतु यहाँ पर पूछ लिया संस्कृति, साहित्य और समाज का संबंध। अब इन तीनों का एक त्रिकोण बना दिया गया, तो उस त्रिकोण से भी प्रश्न पूछ लिया गया। यहाँ पे ये थोड़ा सा अंतर हो जाता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। इसी प्रकार से साहित्य और प्रौद्योगिकी का संबंध पूछ लिया, टेक्नोलॉजी से साहित्य का क्या संबंध है, टेक्नोलॉजी के आने से साहित्य का पतन हो रहा है या फिर वो आगे बढ़ सकता है, कैसे आगे बढ़ सकता है, इन सब बातों पे हम लोग को विचार करना है। तो ये ऐसा कोई टॉपिक आपको वास्तव में आपकी किसी भी बुक में नहीं मिलेगा। उसके बाद देखिए तुलसीदास के रामचरितमानस का समाज दर्शन, तुलसीदास का सामाजिक अवदान, ये निबंध जो आपका पीसीएस में आ चुका है, परंतु यहाँ पे केवल वो नहीं है। यहाँ पर देखिए आप तुलसीदास ही केवल नहीं पूछे गए हैं, बल्कि तुलसीदास के संपूर्ण जीवन, संपूर्ण जो उन्होंने ग्रंथ लिखे हैं वो भी नहीं पूछा गया है, बल्कि तुलसीदास का स्पेशली जो रामचरितमानस है, रामचरितमानस भी पूरा नहीं, रामचरितमानस का भी जो समाज दर्शन है, मतलब कई सारे उसमें दर्शन है, लेकिन जो सामाजिक दर्शन रामचरितमानस में अभिव्यक्त हुआ है उसको पूछा गया है। तो आप देखिए यहाँ पे उसी टॉपिक को कितना स्पेसिफिक कर दिया गया है जिससे कि वो और भी ज्यादा टफ हो जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं वर्तमान राजनीति का परिदृश्य एवं भावी प्रभाव।
अब ये देखिए, ये बहुत ही कॉमन सा टॉपिक लगता है, सभी को बहुत इजी लगता है, क्योंकि राजनीति से सभी लोग उसमें दिलचस्पी लेते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं, सभी के दैनिक जीवन का हिस्सा होती है राजनीति, रोज पेपर पढ़ते रहते हैं उसमें, तो उनको ये टॉपिक बहुत ईजी लगता है, जबकि वास्तव में ये टॉपिक बहुत टफ है, ये एक प्रकार से गुगली है और इसलिए इसको जो है इन प्रकार के प्रश्नों को अटेम्प्ट करना वास्तव में डिफिकल्ट होता है, क्योंकि आप राजनीति पे कोई टिप्पणी करेंगे तो उसमें ओछी टिप्पणी वैसी कुछ नहीं, आपको जो भी बात अगर आप कुछ नकारात्मक भी व्यक्त कर रहे हैं तो उसके पीछे प्रॉपर उसकी एविडेंसेस होने चाहिए या फिर ऐसा कुछ आपका सपोर्ट होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये भी टॉपिक काफ़ी टफ हो जाता है। या फिर देखिए, पर्यावरण प्रदूषण का मूल कारण है वैचारिक प्रदूषण। अब पर्यावरण प्रदूषण पीसीएस में कई बार पूछा गया है, परंतु यहां पर क्या पूछ लिया गया है, पर्यावरण प्रदूषण मूल कारण है वैचारिक प्रदूषण। तो ये वैचारिक प्रदूषण की बात कर रहा है। आप चाहें कि आप तो पर्यावरण प्रदूषण के टॉपिक को तैयार करके गए थे तो उसको यहां पे लिख देंगे तो आपको कुछ नंबर नहीं मिलेगा। और वास्तव में आरओ के पेपर में भी निबंध में बहुत कम कम अंक मिलते हैं आपको। पीसीएस में अगर मान लीजिए कि आपका ये 50 नंबर का है, यहाँ पे आपको 150 में अगर आप लगभग 100 प्लस या 100 के करीब नंबर ले आते हैं तो वो आपके अच्छे नंबर माने जाते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पे अगर आप देखें तो 80 के करीब नंबर ले आते हैं तो वो अच्छे नंबर माने जाते हैं। मगर एवरेज लोगों के आते कितने हैं तो ये बहुत कम नंबर आते हैं, मतलब 50 से भी कम नंबर इधर में आरओ में देखा जाता है। और वही 50 से 60 और 60 से 70 के बीच में तो सबसे ज़्यादा संख्या होती है, 60 से 70 स्पेशली बहुत ज़्यादा संख्या होती है। तो आप देखिए कि यहाँ पर आपके पास गुंजाइश रहती है कि आप सीधा सीधा 10 नंबर, 12 नंबर, 15 नंबर भी किसी से आगे हो जाते हैं, जबकि जीएस में वो नंबर बढ़ाना या फिर जो ड्राफ्टिंग का पेपर होता है उसमें उतने नंबर बढ़ा पाना बहुत मुश्किल होता है। तो इसलिए निबंध के प्रश्न पत्र का बहुत ज़्यादा योगदान है आपके आरओ की परीक्षा में सफलता में। उसके बाद देखिए यहाँ पे कैसे कैसे पूछे जा रहे हैं। भारत में घटती कृषि भूमि, अब देखिए कृषि समस्याएं ये पूछा जाता है, और अगर आप पीसीएस के निबंध देखेंगे तो वहां पे वास्तव में इतने टफ या इस प्रकार के स्पेसिफिक टॉपिक पर निबंध नहीं पूछा जाता है, परंतु आरओ में ऐसा पूछ लिया जाता है कि अब कृषि की समस्याएं बहुत पुराना टॉपिक, कृषि भूमि की घट रही है उस पर भी निबंध पूरा लिख दीजिए। अब इस पर आपको सात आठ सौ शब्द लिखना मुश्किल होता है क्योंकि ये बहुत छोटा टॉपिक है। इसी प्रकार देखिए नक्सलवाद और भारतीय बुद्धिजीवियों में संबंध, नक्सलवाद पूछा जाता था परंतु यहाँ पर नक्सलवाद और भारतीय बुद्धिजीवियों में संबंध पूछा जा रहा है। अब इसमें आप लगेंगे वही नक्सलवाद के कारण बताने, परिणाम बताने, तो उससे आपका नहीं कुछ होगा। यहाँ पर आपको इन दोनों में वास्तव में संबंध की स्थापना करनी है, वो बताना है कि वो कैसे नकारात्मक है और इस प्रकार से आगे बढ़ना है। आगे देखिए प्राकृतिक आपदा नीति के प्रारूपों पर विचार।
तो केवल आपदा प्रबंधन नहीं कि आपदा प्रबंधन और उसकी तैयारियां वो कैसे कर सकते हैं, प्राकृतिक आपदाएं और आपदा प्रबंधन वो भी पूछा जाता है, परंतु उसके साथ में इस प्रकार के भी पूछे जाते हैं। मनरेगा का संशोधन जरूरी है, मनरेगा भी पूछा गया है और मनरेगा का संशोधन जरूरी है तो यानी मनरेगा के संशोधन पर फोकस्ड निबंध भी पूछा गया है। तो आप समझिए कि यहाँ पर कई सारे निबंध ऐसे हैं जो वास्तव में पीसीएस से मिलते जुलते हैं। मतलब आरओ का जो निबंध का प्रश्न पत्र होता है वो पीसीएस के टॉपिक्स से इसका डायमेंशन ज़्यादा वास्ट है। अगर पीसीएस का ये है तो इससे इसका केवल 40 परसेंट ही आरओ के निबंध का लगभग ये 40 परसेंट ही है। 60 परसेंट जो सिलेबस पूछा जाता है वो वास्तव में पीसीएस से मिलते जुलते टॉपिक्स का ना होके या फिर इन्हीं में से किसी टॉपिक पर ज़्यादा फोकस करके उसको स्पेसिफिक बनाने की कोशिश की जाती है। तो आरओ का जो निबंध का प्रश्न पत्र है इसी वजह से ज़्यादा टफ हो जाता है, क्योंकि वहां पर देखिए तो संरचना के स्तर पर इसका वेटेज ज़्यादा होने की वजह से इसमें आप यदि अच्छा करते हैं तो आपके सफलता की दर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, संभावना बहुत बढ़ जाती है। तो साथ ही अगर आप इस निबंध के टॉपिक को अच्छे से तैयार करते हैं तो फिर आपका इन विषयों पर निबंध वो इजी हो जाता है। अब जनरली जो लोग भी तुलसीदास के रामचरितमानस का समाज दर्शन, इसको जो भी लिखना चाहेगा, अगर कोई निबंध नहीं भी पढ़ के गया है तो वो भी कुछ ना कुछ तो डाल ही आएगा उसमें, कुछ ना कुछ वो लिख ही आएगा। या फिर वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य व भावी प्रभाव, कोई ना कोई, सभी कोई इसमें कुछ ना कुछ तो लिख ही आता है, लेकिन जो पूछा जा रहा है वो आपको लिखना है। पर्यावरण प्रदूषण का वैचारिक प्रदूषण ये मूल कारण है, इसमें आपको स्पेसिफिकली बात करनी है वैचारिक प्रदूषण पे कि किस प्रकार से लोगों की सोच में जब तक बदलाव नहीं होगा तब तक पर्यावरण का आ, मतलब पर्यावरण के बेहतर होने की संभावना या प्रदूषण कम होने की संभावना वो नामुमकिन है। तो इससे आपको संबंध स्थापित करना है। इससे आप हमारे ख्याल से ये समझ रहे होंगे कि आरओ का जो पेपर है उसमें निबंध का पेपर, आरओ मेंस में निबंध का पेपर वो बहुत ज़्यादा रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण होता है और साथ ही कठिन भी होता है। तो इसलिए अगर आप इसकी तैयारी करना चाहते हैं तो पहली बात तो ये कि आप इस गफलत में ना रहिएगा, गलतफहमी में ना रहिएगा कि आप इसको मेंस का पेपर यानी जब आप प्री पास कर लेंगे, आपका प्री का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद आप इसकी तैयारी में लगेंगे या फिर प्री देने के बाद में लगेंगे, क्योंकि प्री देने के बाद लगभग आपके पास केवल तीन महीने का समय रहता है। तीन महीने में आपको जीएस भी रिवाइज करनी है, हिंदी भी रिवाइज करनी है, एडमिनिस्ट्रेटिव वर्ड्स पढ़ने हैं, लेटर्स पढ़ने हैं, सारी चीज़ें पढ़नी है। उसके साथ में आपको निबंध लिखना भी है, क्योंकि केवल पढ़ने से नहीं होगा, पढ़ने के साथ साथ आपको निबंध लिखना है, लिखने की प्रैक्टिस करनी है। तो वो काम बहुत ही मुश्किल हो जाएगा अगर आप उन तीन महीनों में सोच रहे हैं। अच्छी रणनीति यही होगी कि आप लोग निबंध को भी एक उसकी अच्छी तैयारी करते हुए चलें, क्योंकि पीसीएस मेंस या यूपीएससी मेंस का जब हम लोग भी देते थे तो हम लोग भी उसको इसी प्रकार से लेकर जाते थे कि अच्छा ठीक है निबंध का पेपर है, जाके सीधा लिखा है।
उससे काम यहाँ पर नहीं चलता है। आरओ के पेपर में सीधे जाकर लिखाना वो काम नहीं चलता है। उसमें अगर आपको अंतिम रूप से सफल होना है तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप लोग निबंध के प्रश्न पत्र को अच्छे से अभी से तैयार करते हुए चलें। अगर अभी से आप हर हफ्ते एक एक निबंध ही केवल करते हुए चलेंगे तो भी आपका ये प्रश्न पत्र की आप बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है आपको निबंध के विषय में जो जानकारी यहाँ पर दी गई है उससे आप ये समझ चुके होंगे कि निबंध के प्रश्न पत्र की आरओ की परीक्षा में क्या भूमिका है, क्या उसकी महत्ता है और किस प्रकार से ये अभी से ही इसको तैयार करते हुए चलना बेहद ज़रूरी है। चलिए मिलते हैं किसी अगले किसी टॉपिक में जिसमें हम लोग और भी कुछ ज़रूरी मुद्दों पर चर्चा कर रहे होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।